आप लोग का आधी काल जो सिद्ध काव धारा है जिसके उपर आप लोग बहुत सारी कोसेशन हर एक साल एक यहाम में देखे जाते हैं उन पे हम लोग बात करते हैं ठीक है डिटल में जानते हैं बाग कि आप लोग सुस्वाट में भी आंसर लिखो गये तो कोई दिक्रत आप गौतम बुद्ध जी का बोथ धर्म था तो बोथ धर्म जो है बाद में जलके कितने भाग में बढ़ गया था उनके जो जितने सिस्ष थे ना सब सिस जापस में धखरा कर गए दो पाटे में इसको बाट लिया एक हो गया आप लोग का जो है हीनियान ठीक है हीनियान और एक हो हो गई एक आप लोगे चल गया तो बरज्यान अदिए आप लोगे हो बत्राइश Sara लोगे ल में दूत और क्लास में नए बच्चे आ रहे हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बिल्कुल ठीक है नोटिफिकेशन कौन करना कम्यूनिटी में आप लोग को वहां पर पोस्ट डालता हो तो आप लोग वहां पर जाकर देख लिया करो नोटिस में ठीक है मांचितर अगर देखो तो पुरी भारत में कौन-कौन सारा जात असम हो गया तिर मेगालय हो गया उड़ापलो का जया सिक्की मरी सब हो गया ठीक है तो यहां पर देखिए विद्वान मानते हैं कि यहां छेतर आरंब से ही परतिक्रिया का छेतर रहा बहुत ज़्यादा ठी निर्वान मतलब किया कि अन्तिम मिर्तिव उपराम ठीक है बहुत धर्म में मिर्तिव नहीं वहां जाता है तो जब उनका मिर्तिव हो गया तो उनके कि ANGै सब्सक्राइब घ्रिंष का esas занимे सो भी और यदे भी अ कि निया सब्सक्राइब में बांती जैप मुजाय की मेंप सिर्थ bullying आदमी मतलब नाम का बहुत धर्म है अब आके अपना सब काम अपना कर रहा है ठीक है इस टैप का आदमी हो गया था तो सिद्धों में जो से कुछ ने इसका संसकार करके बहुत धर्म के सहज रूप को प्रसूत करने का प्रयास किया कि नहीं ऐसा नहीं करो ऐसा बिलकुल भी सब गलत है लेकिन सिद्ध कवियों ने अपने रचनाओं में धर्म उपदेश देकर इंद्रिया निग्रह सदाचार के पालन पर बल दिया उन्होंने कहा कि इंद्रिया यानि कि इंद्रिया हमारे पास कितनी है पांच आँखना कान मुह तो ठीक है अगर इसकी उपर हम शयम पर बहुत ज़्यदा बल देते थे कि इस पे हम लोगों को अडिग रहना चाहिए और इन्ही के माध्यम से व्यक्ति और समाज को नियमित करना चाहते थे वो चाहते थे एक आदमे जो हमेशा एक से डूल में रहे नियम नियमित चले और शयम बनाए रखे साहजता से ए इसी तरह से आदमी रहे तो अच्छा रहेगा ठीक है इस भासा में अर्थ कहरा धरातल नहीं है यानिकि इसका मतलब एक धरातल में आप लोग को बोले जाए तो इसका अर्थ धरातल में नहीं माना जाता है क्योंकि इसका पालन बहुत हाड होता है सभी आदमी इसका पालन कर सकता है ठीक है खतर का व्यार्थ कानेक आयाम दिये गए हैं सिद्धों की रचना भासा शंधिया भासा थी सिद्धों की जो रचना भासा थी रचना लिखने का जो भासा था किस भासा में लिखते थे तो शंधिया भासा थी ठीक है इसलिए कुछ जगहों पर सिद्धों की परिभासा मुस्किल में भी डालती है तो आप लोग को आप धियान रखना है ठीक है काता है डाक्टर राजकुआर बर्मा ने कहा है कि सिद्ध साहिति का महत्व इस बात में बहुत उपयोगी अधिक है कि उससे हमारे साहितिक रूप की सामगरी जैसे कि प्रमानिक धंग से प अगर देखें तो सिर्फ उसमें क्या चिति है राजनेतिक जीवन हम लोग का राजनेतिक जीवन कैसा था पराचिन काल में वह दिया गया है ठीक काता है ऐसी सिद्ध साहिति में सताबदियों से आने वाली धार्मिक और सांस्किर्टिक विचार धारा का सपष्ट उलेख जो था रास्तु कावे हैं ने कभश चारन काल के बहुत तो इसमें प्रतिखाद जबकि सिद्ध भाविध रामें शमानेजन को गहरे परभावित करने वाला अध्यात्मिंप भीमर्स मिलता है आप लोग कर धियां डहते हम की आप लोग का सिद्ध साहिति से क्या मिलता है आप जिन्दी हम कैसे कुछ जा रहेंगे समाद में रहके और वहीं आप लोग का जो है चारन काल में जो है आप लोग को क्या मिलता है उसमें आप लोग को दुस्मनी करना राजनीती में चापलूसी करना यह सब मिलता है आप लोग को चारन काल में कि और दी कि काता है कि सिद्धों के संख्यां किटनी are 84 है और शर्हपा इस का बिधारा के परमुक कभी है सिद्धों में सबसी्फितर कवी कॉन है सरहपा ठीक है यह सद्धि साहित के अगरणी है मतलए बहुत आगय सबसे आगय मतलывать सिद्धि साहित में और परंतु इनकी किर्ती का आधार अस्तम्ब दोहा कोश था और इनकी किर्ती यानकी लिखने का जिस्टायल था वो किसमें दोहा टैप में लिखते थे ठीक है कहानी टैप में बिल्कुल भी नहीं इन्होंने रूधी ग्रस्त बहुत धर्म का खंडन करके सहज साधना का परच साथ रहेगा अपने यानंद्री पर कैसे हम काबू पा सकते हैं इन सब चीजों के बारे मुन्होंने अच्छे से लिखाए ठीक है इन्होंने अपने विचार में जो है दोहों और चारी गीतों में परकार से व्यक्त किया सारा चीज को ठीक है इनकी भासा पाखंडों का करने का काम करती है मतलब ऐसा उन्होंने उसमें लिखा है ठीक है अपने काल के करांतिकारी कवी थे इन्होंने अपनी सरल भासा में मुहावरों और लोक्तियों का भी परियोग क्या है कौन अपने समय के करांतिकारी कवी थे सरहपा ठीक है आप लोग को यह धिहान रखना है आगे देखिए कि शिद्ध जो है खंडन मंडन की परविर्तियों के सहित ने जो है खंडन मंडन की दिखाई देते हैं इसने आगे चल कर भक्ति कालिन संत कवियों विशिषकर कवीर को जो प्रभावित किया है कवीर जी का जितने भी दोहा है कहां से मिलती है कि कहीना कहीनी से सब्मांदित है देखा इन्होंने उन्हों की सरहपा जी का सराजीज दोहा में हो गया या फिर गीत में हो गया तो इसचोंने भी क्या करते हैं गोहा दोहा लिखना सुरू कर दिया तो डोमभिया नामक सिद्ध कभी कहता है एक और सिद्ध कभी कौँ है डोमभिया वो क्या कहते हैं सो देखिए कि गंगा जोना माझेञे बाहर नाई एसाही बुड़िली भाग पोरली प्यार कराई एक इसका मतलबी है कि गंगा योमना बाHS कहीं मन के भीतर है सब गंगा योमना आपनों नहाने जाती है कहीं नहीं आपके मन के अंदर सारा कुछ उनमें डूब कर ही भव सागर पार किया जा सकता है और धर्म का दिखावटी सोरूप इन कभियों के व्यंग प्रभारों से बच नहीं सकता है काता है कि आज की समय में आदमी जो दिखावा करने लगा है ठीक है लेकिन दिखावा जो आप लोग के रियल लाइफ मे आगे बढ़ने में मदद नहीं करेगा आप लोग रियल लाइफ मदद वही करेगा जो आप जब अपने मन की गंगा में जब डूब होगे तब ही अब देखिए काता है कि रूढीयों आडमबरों का बीरो दिखावा नहीं किया कविता लिखके दोहा लिखके तो काता है कि इस दोर में जो सरम संस्कीर्थी के प्रस्ताबों में अनेक परकार के रूधियां और आड़ंबर प्रचलित थे दूसरी तरह ब्रहामनों दर परति पादित वैदिक धरम भी रूधियों और आड़ंबरों से गरस्त था उसमें मरहमनों के दोरा जो दिया गया था बैदिक धर्म उसमें भी बहुत ज़्यादा पाखंड था ठीक है तो इन कवियों ने इन दोनों को डट कर विरोध किया और यह कभी देख समझ चुके थे कि रूधियों और आडंबर धर्म को नश्ट करने वाले कारा के कहीं न कहीं सब चीज के नश्ट किस से होता है रूधि से मतलब गिसी पिटी बातों को मानने वाला और पखंड से ठीक है उनसे मुक्त होकर इस अच्छी अध्यात्मिक राहत मिलती है हम लोगों को और यह परविर्थी कालिन निर्गून संत कवियों में भी दिखाई देती है किस काल के इसमाजिक जीवन का चित्रन करते हैं, तो सिद्ध। कवियों ने संची जीवन के ज्यंत चित्र उतारे हैं, उन्होंने भक्ती कालिन कावे के लिए प्रिष्ठ भूमी का काम के, काय राता है, एक सिध कवियों ने समाजिक जीवन के जो जीवंत चित्र उतारे हैं अपने दोहा में या फिर गीत में उन्हें भक्ति काली काब incapable के रिए पिस्ट भूमी का काम के, उनके बाद का का राय को भक्ति काली सभ्षिध का मतलब यह था उच नीच हो गया उसका जाती भेद यह सब बिल्कुर नहीं हो चीए बस समाज में सहजता से दूसरे साथ रहें यह बहुत जरूरी है ठीक है उसे हम लोग यह संदेश मिलती है अब देखे योग साधना पर बल देना जरूरी है क्योंकि उसी समल ल में योग साधना को सरीर वं बुद्धी की स्वक्षता और विकास के लिए आवस्य घोसित किया है और आचार विचार के धरातल पर आदिकालिन समाज में भयंकर टूट फूट हुई थी योग ही जोरने का ससक्त माध्यम था कता इस सिद्ध रचनाकारों का नुसरा ब्रहमा की देरी है वो कहां से मिलेगा तो साधना से मिलेगा ठीक है खता सिद्ध रचनाकारों का नुसरा ब्रहमांड में जो सीव और सक्ति स्थरीर में वही सहस्त्र कुंड्रीनी भी है स्थरीर का अन्दर बहुत है बस आप लोग को पाचानने की देरी है कता सिद्धों के लिए योग साधना इश्वर का प्राप्ती का सधन है करने इशवर की प्राप्ती करना शिद्धों की यह परिवेड़ी कबीर आदी निर्गुन पसाओ शंत कर। करमें दिखाई देती है करिए माध्यमता साधना करके अपने इस सर्ज पृप्ति पोल उसके प्लोग वग Whatsapp प्राप्ति परबल है और इंद्रियां सयम परबल है उसके आप लोग का ये खत्म हो देगा तो शिद्धों का विचार था कि अविधा से मुक्त होना माया के पक्ष से छूटने पर व्यक्ति को सहाजानंद के पराप्ति हो सकती है इससे उन्होंने महासुक की अनुभुति भी कहा जीवन में सहाजता है वाँ से चैज़ानंद के कही हो फर आप्रन मक्स करते से चैजन रवा हाँ ये खाल में सवन सबस्दोन के कहा झाली इंदी का उपर कर लेंगा ये बहस है कर लेते हो ठीक है कजसे है चमतकार वामाचार के विरुद में खरेव पर्ति पक्षी शिद्ध कभियों की रचनाव में भिख्रेए पढ़ें अब देग्यान प्राप्तियों पर भी बन दिया थे कौन सिद्ध सहयत वाले वेक्टियों ने का गर आपको लाइफ में जो है सिर्फ हासिल करना है क्या सहजता से कोई भी चीज को तो आप लोग को योग हो गया एंड़ा पिन ले सब आप लोगा साधना करते हो योग करते हो तहीं उसी प्रकार से अपने लाइप में सहाजता यह चीज़ा वड़ हासिल कर सकते हैं उसका इंद्रियां संयम पर बलॉ उसके पाद आप ले ुशप्टर ही खतम है तो इंद्रि पर जो हैं बिस्ति सिंतर मनन किया है सिद्धों अनुकोश को त्याज Сам नहीं समझेये सिमते समझते थे इसलिए उन्होंने मन को एक मुक्त करने पर धिक बल दिया मन को मुक्त करना बहुत जरूरी है मन की इस मुक्ति के लिए सिद्ध कव्यों व्यभारी कारगार उपाए सुझाए हैं क्या आप लोग का योगासन ठीक है तो आज एक लाश हम लोग यहीं पर देखते है कल के कलास हम लोग क्या करेंगे बताते हैं ठीक है आदिकाले नौत का विधाराकी प्रविड़ती करेंगे आज हम सिद्ध किये कल नात साहित परेंगे इस तरह हम लोग एक एक करके अपना पूरा कर लेंगे ठीक है बागी आज का वीडियो आप लोग कैसा लगा वीडियो खत्म होनी के बाद आप लोग को एक लाइक कर देना है वीडियो को और चैनल पर चैनल सब्सक्राइब कर लिजेगा बागी आपने दोस्तों में भी सियर कर सकते हो थैंक्स